Hello everyone, welcome back another video, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में और इस वीडियो में बात करने वाले हैं हॉन्डा की तरब से उनकी upcoming scooter जो की launch होने वाला है इसके pattern वगेरा सामने निकल के आए हॉन्डा ने बताया है इसका जो नाम है वो हो सकता हॉन्डा बिट के नाम से यह scooter रहेगा और हॉन्डा बिट्स scooter यह बहुत जल्दी launch होगा इसके pattern बगेरा जो है design pattern जो है लीख हो गया है और यह scooter अल्रेडी इंडोनेशा में launch है और इंड यह popular scooter जो कि Honda विट्स है उसको क्यों ना इंडियन मार्किट में launch करे यह scooter किस तरह से नया देखने को मिलेगा इंडिया मार्किट में उसके बारे में बात कर लें दोस्तो दोस्तो सबसे पहले आपको इसके जो टायर है वो normal टायर नहीं होंगे जो scooter में normal आपको देखने को मि बात कर लें दोस्तो इसके टायर साइज की तो वह आपको 80-90 का जो है फ्रन टायर और 90-90 का रियर टायर आपको ट्यूबलस देखने को मिल जागा आप देख लीजए दोस्तो इतने बड़े जोगा आपको टायर देखने को मिलेगा तीपिकली यह scooter body तो आपको scooter की मिलेगी लेकिन जो नीचे का portion है जो bike का portion आपको देखने को मिलेगा तो कह सकते हैं कि bike और scooter इने दोनों मिलके जो है शादी हो गई और यह जो है इस तरीकी का बच्चा पैदा हुआ है और यह scooter दोस्तो बहुत जादा लोगों को पसंद आने वाला है क्योंकि काफी लोग बड़े ट का एक Aerox हाता था मैक से scooter वो भी जादा काफी जादा पसंद है लोगों को लेकिन उसके price बहुत जादा हाई है तो क्या पता लोग उसकी तरफ भी काफी लोग लेते हैं उस bike को इस scooter को लेकिन अब जो है Honda का bits जो है यह Indian market में काफी लोगों को पसंद आने वाला है दोस्तों इस bike में आपको feature भर-भर के देखने को मिलेंगे जिस तरह से आप Activa 4G के अंदर में देखने को मिलते थे 6G के अंदर में देखने को मिलते थे वैसा कुछ जो है यहाँ पर होने वाला है अला कि जिस तरह के से Indian market में Honda काम कर रहा है मैं कहूंगा कि Honda जो आपने टू-wheeler को ले आपको इसका प्राइज जो है इंडोनेशा के अंदर में वह एक लाग रुपे जो है देखने को मिलता है लेकिन इंडियन मार्केट में यह एक लाग से थोड़ा ज्यादा ही मैं कहूंगा कि हूने वाला कि यह 6 के अंदर में आएगा और व्योल चानल लीगेस होगा तो फी और 9.5 CC का इंजन जो की SOHC आपको देखने को मिलेगा 9 PS की पावर और 9.2 Nm का टॉग आपको देखने को मिल जागा पर किलोमेटर की बात करें तो यह आपको 16.6 किलोमेटर का मायलेज जो है आपको देखने को मिल जागा अब यह कितना सच है यह तो पता नहीं यह पता फिल यह लोग इसे लिना पसंद करेंगे तक के मामले में फीचर के मामले में बात करो दो तो यह एक्टिवा वाले ही फीचर जो है आपको देखने को मिल जाएगा मूबाइल चेक कर सकते हैं आप चन बाइ-टन का नेबिगिशन वगयर मूबाइल से जो और आती है वो सभी जो है आपको इसमें देखने को मिल जाएगा और मुझे नहीं लगता कि कोई भी बाइक पर चल रहा है उसे कोहन वगेरा के नोटिफिकेशन आएगा वो उठाएगा ये मुझे लगता है सेफ नहीं है हाला कि फीचर है तो इंडियन मार्केट में फीचर जाला चलते हैं सिफटी कम चलती है लेकिन दोस्तों ये जो स्कूटर है काफी जादा लोग जो है compare कर सकते हैं इसे इन टॉप वगेरा के साथ भी क्योंकि इसमें जो हाला गुलूक आपको देखने को मिलेगी बड़े टायर साइज आपको देखने को मिलेगा तो किस तरह से ये इंडियन मार्केट में प्रेजेंट होती है ये स्कूटर देखना होगा दोस्तों अगर आपको ये स्कूटर पसंद आ रहा है तो नीचे ज़रूर से comment ज़रूर कीजिएगा इसके बारे में लाइक कर दीजा डिसलाइक भी कर दीजा अगर वीडियो पसंद नहीं आती है आपको और शेर कर दीजेगा अपने दोस्तों के साथ में दोस्तों इसी तरह से जोगे हैं सब्सक्राइब भी कर देजीगा अमारे चाहिए फिर मेरते हो नई वीडियो के साथ